सब्सक्राइब कीजिए Govt Employees News channel को और बेल आइकन को दबाइए हर खबर सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel government employee news में। दोस्तों, आज इस video में हम चर्चा करेंगे कि Six Pay Commission के अनुसार हर एक Grade Pay का जो Entry Pay था वो कितना था उसके बारे में, क्योंकि 28 सितंबर 2018 को वित्त मंत्रालय का जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है उसने एक आदेश जारी किया था और उसमें कहा था कि ऐसे सभी केंद्रीय कर्मचारी जिनका कि अपॉइंटमेंट हुआ है और या फिर उनका प्रमोशन हुआ है 1 जनवरी 2006 से लेकर 31 दिसंबर 2015 के बीच में, और यदि उनकी जो Basic Pay है वो उस जिस पोस्ट के लिए उनका अपॉइंटमेंट हुआ है या फिर Grade Pay, Grade Pay के लिए उसकी Entry Pay से कम है तो उसे Entry Pay का लाभ दिया जाए। लेकिन Six Pay Commission में हर एक Grade Pay के लिए कितनी Grade Pay थी, यानी Grade Pay के लिए कितनी Entry Pay थी, इसके बारे में हमारे बहुत सारे दोस्तों को मालूम नहीं होगा और वो यहाँ पर कंफ्यूज होंगे कि उनको कितना मिलना चाहिए था और कितना उनको मिला है। तो इसी के बारे में हम इस video में चर्चा करेंगे कि Six Pay Commission में हर एक जो Grade Pay था उसका मिनिमम Entry Pay कितना था उसके बारे में। तो दोस्तों, ये आपके सामने Six Pay Commission के अकॉर्डिंग जो Entry Pay थी हर एक Grade Pay की वो आपके सामने है। तो सबसे पहला जो Pay Band 1 है जो कि पाँच हज़ार दो सौ रुपये से शुरू हो, होकर बीस हज़ार दो सौ पर ख़त्म होता था। तो उसमें Grade Pay 1800 से लेकर 2800 तक के बारे में Entry Pay दी गई थी। तो वहाँ पर जो 1800 Grade Pay में यदि कोई कर्मचारी ज्वाइन करता तो उसको पाँच हज़ार दो सौ रुपये मिनिमम Entry Pay वहाँ पर दी जाती थी। उसके बाद जो टोटल Basic Pay बनती थी वो बनती थी सात हज़ार रुपये, जो कि Pay in Pay Band यानी Entry Pay और Grade Pay को मिलाकर। उसके बाद में जो 1900 Grade Pay है उसकी पाँच हज़ार आठ सौ तीस रुपये Entry Pay है और जो 2000 Grade Pay है उसकी जो Entry Pay है वो बनती है, अ, पाँच सात हज़ार पाँच सौ दस रुपये और जो 2800 वाली जो Grade Pay है उसकी Entry Pay बनती है आठ हज़ार पाँच सौ साठ रुपये। तो टोटल मिलाकर उनकी बन, बन जाती है वहाँ पर ग्यारह हज़ार तीन सौ साठ रुपये। तो ये तो बात रही Pay Band 1 की। उसके बाद में जो Pay Band 2 है जो कि नौ हज़ार तीन सौ रुपये से शुरू होकर चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये पर ख़त्म होता था। तो जो बयालीस सौ Grade Pay है उसकी जो Entry Pay थी वो थी नौ हज़ार तीन सौ रुपये और उसके बाद में जो टोटल सैलरी बनती है वो बनती है यहाँ पर तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये। उसके बाद में जो छियालीस सौ Grade Pay थी उसमें जो Entry Pay थी वो बारह हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये थी और यहाँ पर जो बेसिक सैलरी बनती थी टोटल वो बनती थी सत्रह हज़ार एक सौ चालीस रुपये। उसके बाद में जो अड़तालीस सौ Grade Pay थी उसकी Entry Pay मिलती थी तेरह हज़ार तीन सौ पचास रुपये और जो बेसिक सैलरी है वो बनती थी अठारह हज़ार एक सौ पचास रुपये। उसके बाद में जो चौवन सौ Grade Pay थी Pay Band 2 में उसकी चौदह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये Entry Pay यानी बेसिक बनती थी। उसके बाद में जो टोटल बेसिक बनती थी वो बनती थी बीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये। तो यदि आपकी जो Basic Pay है Six Pay Commission में वो इससे कम है, यानी कि यहाँ पर जो पे इन पेमेंट दी हुई है तो आप 28 सितंबर 2018 का जो आदेश है वित्त मंत्रालय का, उसके अकॉर्डिंग अपनी जो पे है उसको रिवाइज करने के लिए आप क्लेम कर सकते हैं। उसके बाद में पी बी थ्री, तो पी बी थ्री शुरू होता था पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये से और उनतालीस हज़ार सौ रुपये पर एक ख़त्म होता था। उसके बाद में जो चौवन सौ Grade Pay थी पी बी थ्री में, उसकी Entry Pay थी पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये और टोटल बेसिक सैलरी बनती थी इक्कीस हज़ार रुपये। उसके बाद में जो छियासठ सौ Grade Pay थी उसकी Entry Pay या पे इन पेमेंट बनती थी अठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये और बेसिक बनती थी वहाँ पर पच्चीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये। उसके बाद में जो छिहत्तर सौ Grade Pay थी उसकी बे, बेसिक या फिर पे इन पेमेंट बनती थी इक्कीस हज़ार नौ सौ रुपये और बेसिक यहाँ पर बन जाती थी उनकी उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। उसके बाद में हम चर्चा कर लेते हैं कि पे बैंड फोर जो कि पे शुरू होता था सैंतीस हज़ार चार सौ पर और ख़त्म होता था सड़सठ हज़ार रुपये पर। तो ऐसे कर्मचारी जो कि सत्तर यानी आठ हज़ार सात सौ सत्तासी सौ Grade Pay में थे उनकी पे इन पेमेंट बनती थी सैंतीस हज़ार चार सौ और टोटल बेसिक बनती थी छियालीस हज़ार सौ रुपये। उसके बाद में जो आठ हज़ार नौ सौ Grade Pay वाले कर्मचारी थे अधिकारी, उनकी पे इन पेमेंट बनती थी चालीस हज़ार दो सौ रुपये और बेसिक बन जाती थी वहाँ पर उनचास हज़ार सौ रुपये। उसके बाद में जो दस हज़ार Grade Pay वाले अधिकारी थे केंद्रीय सरकार के, उनकी पे इन पेमेंट बनती थी तियालीस हज़ार रुपये और जो ओवरऑल बेसिक बन जाती थी वो बन जाती थी तिरपन हज़ार रुपये। तो दोस्तों यदि आपकी जो Basic Pay है, यदि आपका नियुक्ति हुई है एक जनवरी 2006 के बाद में और 31 दिसंबर 2015 के बीच में से पहले, तो और आपकी जो बेसिक है वो जो पे इन पेमेंट दी गई है, यानी जिस Grade Pay के लिए आपकी भर्ती हुई थी उसकी जो मिनिमम Entry Pay है उससे कम है, तो आप 28 सितंबर 2018 के आदेश के अनुसार अपनी जो पे है वो रिवाइज करवा सकते हैं। और इसका जो लाभ है वो आपको 7th Pay Commission में भी मिलेगा, क्योंकि यदि आपकी basic pay six pay commission में चेंज होती है तो उसका फ़ायदा आपको 7th Pay Commission में मिलेगा, कि उसी के अकॉर्डिंग आपकी जो पे है 7th Pay Commission में वो रिवाइज की जाएगी और फिक्स की जाएगी। तो यहाँ पर आपको जितना डिफरेंस होगा उसका एरियर भी का भी भुगतान किया जाएगा जिस डेट से आपका अपॉइंटमेंट हुआ या फिर आपका प्रमोशन हुआ है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस video में जो खबर है या आपको सूचना दी गई है वो आपको फ़ायदे की रही होगी और आपको ये काफ़ी आसानी से पता लग गया होगा कि 6th Pay Commission में हर एक Grade Pay के लिए पे इन Pay Band या फिर Entry Pay वो क्या थी। तो यदि खबर अच्छी लगी, आपके फ़ायदे की रही, तो प्लीज़ video को ज़रूर Like करें, अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताएं, आप उनके साथ में इस video को Share करें जिससे वो भी इसके बारे में जान सकें। और ऐसी ही यूजफुल वीडियोज को यदि आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे हर एक नए video का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा और आप video देख पाएंगे। तो एक बार फिर से आप सभी को हमारे ये video देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।